अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से घर पर washing machine ka cover bhanana बताऊंगी। तो चलें जी अपना काम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम washing machine का माप ले लेंगे। तो मैंने washing machine की लंबाई माप की है, तो मेरे पास जो लंबाई है वो 35 इंच आई है। तो मैं कपड़े पर 36 इंच रखूँगी क्योंकि हाफ हाफ इंच सिलाई ऊपर से और नीचे से सिलाई अलाउंस में जाएगा। उसके बाद मैंने इसकी चौड़ाई माप कर लिया है। चौड़ाई मेरे पास 22 इंच आई है, तो मैं कपड़े पर 23 इंच रखूँगी। दोनों साइड से हाफ हाफ इंच फोल्डिंग में जाएगा। उसके बाद ऊपर वाला हिस्सा माप कर लिया है, तो ऊपर वाले हिस्से की जो चौड़ाई मेरे पास आई है वो ही 22 ही इंच ही आई है, तो मैं कपड़े पर 23 इंच रखूँगी। उसके बाद हम ऊपर वाले हिस्से की लंबाई मालूम करेंगे। अगर आपका ऊपर वाला हिस्सा इस तरह बड़ा हुआ है तो आपने जहाँ से बैक साइड से इंची टेप रखनी है और फ्रंट तक लेकर आनी है। तो मेरे पास जो इसकी लंबाई है वो 32 इंच है, तो मैं कपड़े पर 33 इंच रख लूँगी। तो ये मैंने washing machine ka cover बनाने के लिए कपड़ा ले लिया है। आपने भी कोई सा भी पुराना सा कपड़ा ले लेना है जो आपके घर में हो और आपके इस्तेमाल में ना हो, तो इस तरह आपने उसका cover बना लेना है। तो सबसे पहले हम इस तरह रखेंगे और इसकी लंबाई माप करेंगे। मेरे पास जो washing machine की लंबाई थी वो 36 इंच थी, तो मैं 36 इंच पे निशान लगाऊंगी। उसके बाद जो मेरे पास इसकी चौड़ाई थी washing machine की वो 23 इंच थी, तो मैं 23 इंच पे निशान लगाकर इस एक पीस को कटिंग कर लूँगी। ये मैं सिर्फ एक पीस कटिंग करूँगी। आपने सेम इस तरह तीन पीसेस और कटिंग कर लेने हैं, क्योंकि हमारे पास washing machine की चार साइड्स होती हैं, तो हमने तीन और कटिंग करने हैं इस तरह के। तो ये मैंने चारों पीसेस कटिंग कर ली हैं washing machine के। अब उसके बाद इनको आपस में इस तरह लंबाई वाली साइड पर जोड़ते हुए ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो चारों पीसेस आपने इस तरह सिलाई लगाते हुए आपस में जोड़ लेने हैं। ये मैंने इन चारों पीसेस को आपस में जोड़ लिया है, ये देखें। अब उसके बाद जो नीचे वाली किनारी वाली सिलाई होती है, आपने सबसे पहले हाफ इंच की वो फोल्डिंग करनी है और नीचे की सिलाई लगाने के बाद उसके बाद इन चारों पीसेस को जो आखिरी वाली सिलाई रह गई है उसको भी आपस में जोड़कर आपने सिलाई लगा देनी है। इस तरह नीचे से हाफ इंच की फोल्डिंग करेंगे। नीचे से फोल्डिंग करने के बाद मैंने इसकी चौथे वाली साइड को भी जोड़कर ऊपर से सिलाई लगा ली है। अब ये मेरे पास washing machine का नीचे वाला हिस्सा तैयार हो गया है। उसके बाद हम इसके ऊपर वाला हिस्सा तैयार करेंगे जहाँ से हम washing machine में कपड़े डालते हैं। तो मेरे पास इसकी लंबाई 32 इंच है, तो मैं 32 इंच पे निशान लगाऊंगी। चौड़ाई जो है वो मेरे पास 23 इंच है, तो मैं 23 इंच पे निशान लगाकर इसको कटिंग कर लूँगी।
तो ये मैंने washing machine के ऊपर वाला पीस भी कटिंग कर लिया है। अब उसके बाद नीचे से फ्रिल लगानी है तो ये फ्रिल के लिए मेरे पास पीस बच गया था तो ये मैं कटिंग कर लूँगी। फ्रिल की जो लंबाई है आपने अपने कपड़े के हिसाब से रखनी है, जितना आपके पास कपड़ा हो, और जो चौड़ाई है वो मैं सेवन इंच रखूँगी। और सेवन इंच चौड़ाई रखते हुए मैं इसको साइडों से बराबर कर लूँगी। उसके बाद आपने washing machine के नीचे वाला हिस्सा ले लेना है। इसके चारों साइड्स थे, इसमें से एक साइड आपने ले लेनी है और ऊपर वाले हिस्से को इस एक साइड के साथ जोड़कर आपने ऊपर से सिलाई लगानी है। इस तरह रखना है और ऊपर से इसको सिलाई लगा देनी है। तो ये मेरे पास फ्रिल वाला कपड़ा है। फ्रिल के नीचे से मेरे पास किनारी वाला कपड़ा है। तो अगर आपके पास किनारी वाला कपड़ा नहीं है तो आप नीचे से इसकी फ्रिल की हाफ़ इंच की फ़ोल्डिंग करेंगे, लेकिन मेरे पास किनारी वाला कपड़ा है इसलिए मैं इसकी फ़ोल्डिंग नहीं करूँगी। उसके बाद मैं इसकी साइडों से फोल्डिंग कर लूँगी, दोनों साइड से फ्रिल की फोल्डिंग करूँगी और जो ऊपर वाला हिस्सा था उसके साथ इस तरह रखेंगे फ्रिल को और इसके अंदर प्लेट्स डालेंगे। ऊपर वाला हिस्सा था उसका एक जो हिस्सा था हमने नीचे वाले हिस्से के साथ जोड़ दिया था, जो बाकी तीन हिस्से रह गए थे उस पर हमने फ्रिल लगानी है। तो इस तरह रखते हुए आपने तीनों तीनों जगह पर छोटी छोटी प्लेट्स डाल लेनी है। मैं तकरीबन हाफ़ हाफ़ इंच के डाल रही हूँ, आपके पास जितना कपड़ा हो आपने उस हिसाब से डालनी है। तो इसी तरह मैं तीनों साइड्स पर इसको प्लेट्स लगा लूँगी।
तो जी गाइस, हमारे washing machine ka cover बनकर तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिल वक्त के लिए अल्लाह हाफिज़।